यह है class 10 bihar board Bharti bhawan के बुक से लिया गया है, जो दास गुप्ता प्रसाद ठाकुर के द्वारा लिखा गया है। उसी का samantar shreni का प्रश्नावली 4 की बी का क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 जो है उस क्वेश्चन का आज मैं बहुत ही इजी तरीके से फुल एचडी में आपको सोल्यूशन कराने वाला हूं। सो वीडियो को आप अंत तक देखते रहें, बिना स्किप किए वीडियो को देखिए, आपको समझ में आएगा, इतनी मैं गारंटी देता हूं। और आपको बता दूं कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर क्लास 8, 9, 10th की सीबीएसई हो या बिहार बोर्ड फ्री में तैयारी कराई जाती है, आपसे एक भी रुपया नहीं लिया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है कि कोई व्यक्ति प्रथम वर्ष में 320 रुपये बचाता है, द्वितीय वर्ष में 360 रुपये है। इस प्रकार वो अपनी बचत प्रति वर्ष 40 रुपये बढ़ता जाता है, यानी वो अपनी बचत जो है प्रति वर्ष 40 रुपये उसका बचत जो है वो बढ़ता जाता है। तो बताइए कितने वर्ष में उसकी बचत जो है 5000 रुपया हो जाएगी। देखिए क्वेश्चन अगर आप पढ़ते हैं तो इस क्वेश्चन में ही क्वेश्चन का आंसर दिया हुआ रहता है, लेकिन आपको उतना सेंस लेवल का दिमाग होना चाहिए। कह रहा है कि प्रथम वर्ष में मतलब ए का मान यहाँ पर 320 है, ठीक है, द्वितीय वर्ष में 360 है, तो 360 में से अगर हम 320 को घटाते हैं तो कितना आएगा 40, यानी वो अपनी बचत जो है 40 बचाता है। तो डी का मान हमारा 40 हो गया, उसकी बचत जो है 5000 रुपया हो जाएगी कितने वर्ष में, ये हमारा मान पूछ रहा है। चलिए हम आपको क्वेश्चन की तरह, क्वेश्चन का सॉल्यूशन की तरफ ले चलते हैं। यहाँ पर हल दिया हुआ है, प्रथम वर्ष की बचत 320 है, दूसरे वर्ष की 320 में 40 जोड़ देंगे तो 360 हो जाता है, मतलब 40। तीसरे वर्ष की बचत हम करने के लिए 360 में 40 जोड़ेंगे तो 400। हमारा एक एपी का टर्म यानी samantar shreni का एक श्रेणी बनकर आ गया। इस क्रमबद्ध लिखने पर हमारा जो मान आएगा 320, 360, 400, 440, मतलब 40 40 हमें जोड़ते जाना। इस तरह से 5000 रुपये हो जाता है। लेकिन ये 5000 रुपया कब होता है, कितने वर्ष के बाद होगा, कितने दिन के बाद होगा, मतलब ये हमको बता देना। तो यहाँ पर ए बराबर 320 है, डी बराबर 40 है, क्योंकि वहां पर दिया हुआ था। तो हम एस एन बराबर यहाँ से निकालेंगे। एस एन का जो फॉर्मूला होता है n by two into two A plus n minus one into D होता है। ये एस एन का फॉर्मूला होता है। एस एन के जगह हमारा ये मान दिया हुआ है, यानी कितने वर्षों के बाद ये 5000 हो जाएगा, तो एस एन का मान है 5000 एन बाई टू, तो एन बाई टू, टू ए के जगह 320 तो 320 रख दिए, प्लस में एन माइनस वन डी के जगह 40 40 रख दिए, एन बाई टू तीन सौ बीस को दो से गुना करेंगे 640, प्लस में 40 को हम एन से गुना करेंगे 40 एन, और 40 को माइनस वन से गुना करेंगे तो माइनस चालीस, पाँच हजार एन बाई टू, छः सौ चालीस में से अगर हम 40 को घटा दें तो कितना हो जाएगा, छः सौ हो जाएगा, क्योंकि 640 था और 40 एन। अब देखिए कि दोनों में कॉमन होने वाला है, क्या कॉमन होने वाला है, तो दो कॉमन हो सकता है बहुत ही इजी तरीके से। तो दो यहाँ पर हम कॉमन ले लिए तो यहाँ पर बच जाएगा 300 और यहाँ पर बच जाएगा 20 एन।
अब हम क्या करेंगे, तो अब हम यहाँ से कलम ले लेते हैं और कलम के तरीके से आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा। इस टू से हम इस टू को काट देंगे, बचेगा एन, एन को 300 से गुना करेंगे तो 300 एन मतलब 300 एन, और इसी एन को हम फिर 20 एन से गुना करेंगे तो 20 एन स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि एक एन यहाँ पर एक एन यहाँ पर, N square 20 N square हो जाएगा। इधर में 5000 था, अगर हम 300 एन 20 एन को इधर खींच ले और ये तो कितना हो जाएगा, तो इधर में ये बराबर में 500 हो जाएगा, हो जाएगा ना, क्योंकि इधर का मान इधर, इधर का मान इधर। लेकिन अगर हम बराबर के बराबर मतलब बराबर के बाद ना रख करके इधर हम खींच लेते हैं मान, तो क्या हो जाएगा, तो ये मान माइनस में हो जाएगा, बराबर में जीरो इधर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगर आप इसे गौर से देखेंगे तो आपको इसमें भी कॉमन नजर आएगा, इसमें 20 जो है तीनों में कॉमन है, तो हम क्या करेंगे 20 कॉमन कर लेंगे बाहर, मतलब 20 को बाहर कॉमन कर लेंगे, तो यहाँ पर एन स्क्वायर बचेगा। यहाँ पर 20 को अगर हम भाग करें तो 25 दूना 50, यहाँ पर हमारा जो मान आएगा 25 दूना 50, ठीक है, 25 दूना 50 मतलब यहाँ पर 300, मतलब ये जो मान हमारा वो यहाँ पर निकल कर आएगा। तो देखिए थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, मैं आपको सुधार दिया हूँ, ये टाइपिंग वाले की ही थोड़ा एरर हो जाता है तो मैं आपको सुधार के यहाँ पर बता दिया हूँ, कोई बात नहीं। तो अब देखिए यहाँ पर अगर आप गौर से देखेंगे तो 20 कॉमन आएगा, 20 कॉमन करेंगे तो यहाँ पर एन स्क्वायर बचेगा, यहाँ पर 20 से हम भाग करेंगे 300 में से तो 20 एक 20, ए यहाँ पर 10 बचेगा 0, तो कितना हो जाएगा 20 पंच सौ, पंद्रह एन बचेगा। और यहाँ पर हम भाग करेंगे तो 20 दूना 40, 10 बचेगा 0, 20 पंच सौ और एक जीरो का जीरो हो जाएगा। इस तरह से हम जो कॉमन लिए हैं वो आ गया 20 बाहर हो जाएगा, एन स्क्वायर प्लस में पंद्रह एन माइनस दो सौ पचास बराबर जीरो। अब ये गुना में है 20, बराबर के उस बगल जाएगा, भाग हो जाएगा जीरो बट्टे बीस जीरो हो जाएगा। यहाँ पर हमारा मान हो गया एन स्क्वायर प्लस पंद्रह एन माइनस दो सौ पचास बराबर जीरो। फर्स्ट इंटू लास्ट यानी गुणनखंड हम तोड़ेंगे तो एन स्क्वायर को 250 से गुना करेंगे तो 250 एन स्क्वायर हो जाएगा और घटाने पर 15 एन होना चाहिए, तो एन स्क्वायर 25 दाही के 250 भी हो जाता है और 25 में से 10 को घटाते हैं तो 15 भी हो जाता है। एन 25 एन में से 10 एन घटाइए 15 एन। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ तक हमारा मान आ गया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे तो आपको हम बता दें कि यहाँ पर अब आपको कुछ नहीं करना, हम यहाँ पर थोड़ा कलम ले लेते हैं समझाने के लिए, आपको समझ में आएगा। इस दोनों में से हम कॉमन करेंगे, सॉरी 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 यहाँ नीचा दिखाना है। इस दोनों में से हम कॉमन करेंगे और इस दोनों में से कॉमन करेंगे, इस दोनों में से n common होगा तो एक n बाहर n plus में 25, इसी तरह से माइनस दस इसमें कॉमन करेंगे तो n plus पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। अब क्या हुआ तो दो कोष्ठ यहाँ पर हुआ, इस दो कोष्ठ में से हम एक कोष्ठ को बाहर करेंगे और एक कोष्ठ हम बनाएंगे n minus ten को, ठीक है, बराबर में जीरो।
अब क्या करेंगे तो देखिए अब कुछ नहीं, बस ध्यान से आपको देखना है। यहाँ पर n minus sorry n plus पच्चीस और n minus दस बराबर जीरो है, ये हमारा दो कोष्ठ निकल कर आ गया। अब हम क्या करेंगे, लिखेंगे जब n plus पच्चीस बराबर जीरो तो n बराबर क्या हो जाएगा, माइनस पच्चीस, क्योंकि प्लस पच्चीस से उधर जाएगा तो माइनस पच्चीस होगा। अब ये माइनस में तो n का मान कभी भी रहता ही नहीं है, क्योंकि माइनस में तो होगा ही नहीं, इसलिए संभव ही नहीं है, ये संभव नहीं है। आप नहीं लिख सक लिखिएगा तो भी चल जाएगा, मैं यहाँ पर लिख दिया हूँ, ये आपके एक्सप्लेन के लिए आपको ज़्यादा समझ में आए इसलिए मैं लिख देता हूँ। चलिए n minus, अब लिखेंगे जब n minus दस बराबर जीरो तो n बराबर क्या हो जाएगा, प्लस में दस होगा। क्यों? क्योंकि माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। अतः दस वर्ष के बाद व्यक्ति का वेतन जो है पाँच हजार रुपया हो जाएगा। अब कुछ लोग कहेंगे कि सर माइनस पच्चीस क्यों नहीं है? देखिए वर्ष का मान कभी भी माइनस में नहीं जाता है, दिन का मान भी माइनस में नहीं जाता है, इसलिए वर्ष और दिन का मान जो होता है वो प्लस में होता है, इसलिए दस वर्ष के बाद व्यक्ति का वेतन जो है पाँच हजार रुपया हो जाएगा। ये आपका उत्तर था। ये था class ten Bihar board Bharti Bhawan के बुक से लिया गया, दास गुप्ता प्रसाद ठाकुर के द्वारा जो लिखा गया है उसी का samantar shreni का प्रश्नावली फोर के बी का बारह नंबर क्वेश्चन था। बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। इसके बाद भी अगर हमसे कोई त्रुटि, कोई गलती हो जाती है तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। आपको इस वीडियो को देखने में मज़ा आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें और अपने नए दोस्तों को भी चैनल पर ज़रूर विजिट करवाएं।